दोस्तों, यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करिए।
हेलो बच्चों, आज हम लेके आए हुए हैं प्रत्यावर्ती धारा के दूसरे भाग को। यदि आपने इससे पहले वाली भाग के वीडियो नहीं देखा है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर लिंक मिल जाएगा। चलिए बच्चों, सोलह नंबर सवाल आपके स्क्रीन पर है, क्या कह रहा है? यदि आपने फार्मूला नहीं देखा हो तो इससे पहले वाले वीडियो पे जाके देख सकते हैं, उसमें फार्मूले दिए गए हैं। चलिए बच्चों, सोलह नंबर जो सवाल है वो आपके स्क्रीन पर कह रहा है, किसी प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़े गए प्रेरक तो प्रतिरोध के सिरों के बीच का विभवांतर क्रमशः दिया हुआ। क्या क्या दिया बच्चों, बहुत ध्यान से देखिए। प्रेरक और प्रतिरोध के सिरों का बीच का विभवांतर। तो बच्चों जब प्रेरकत्व की बात करें तो आप लिखोगे क्या, तो आप लिखोगे वी एल जो दिया है बारह वोल्ट, ये है प्रेरकत्व का विभवांतर, प्रेरकत्व का विभवांतर, ठीक है। और आपको इसमें क्या है कि प्रतिरोध में वी आर कितना दिया बच्चों, सोलह वोल्ट, तो ये है प्रतिरोध, प्रतिरोध का विभवांतर, ठीक है। और कह रहा है इसका संपूर्ण विभवांतर ज्ञात करो, वी ज्ञात करना है, ये है संपूर्ण विभवांतर। तो बच्चों हम आपको एक फार्मूला बताने जा रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। फार्मूला होता है वी स्क्वायर बराबर V R square plus V L square. तो वी स्क्वायर बराबर वी आर का मान कितना दिया है, सोलह का स्क्वायर प्लस वी एल का मान है बारह का स्क्वायर। तो बच्चों अब हम आपको बता दें, सोलह के स्क्वायर दो सौ छप्पन होता है, बारह का एक सौ चवालीस होता है। जब इनको हम सॉल्व करेंगे तो वी स्क्वायर बराबर तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, जब इनको हम ऐड करेंगे तो हो जाएगा चार सौ। कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा। तो वी बराबर आएगा रूट के अंदर चार सौ, और जब इसको हम निकालेंगे तो ये हो जाएगा कितना, बीस वोल्ट। क्या हो जाएगा, बीस वोल्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ये समझिए, बहुत आंसर नोट कर लो। अब इसके बाद वाले सवाल हम पढ़ने चल रहे हैं। चलिए बच्चों सत्रह नंबर सवाल पढ़ते हैं। प्रत्यावर्ती धारा किसी परिपथ में एक चोक कुंडली तथा एक प्रतिरोध श्रेणी क्रम में लगे हैं, इसलिए परिपथ में एक सौ तीस वोल्ट का विभवांतर लगाया गया है। तो बच्चों परिपथ में एक सौ तीस वोल्ट का विभवांतर, इसका मतलब ये वी दिया है, एक सौ तीस वोल्ट का विभवांतर लगाया गया। यदि प्रतिरोध के सिरों के बीच का विभवांतर वी आर दिया, देखो कह रहा ना प्रतिरोध तो आर लगा देना, अगर प्रतिरोध क्या है तो आर लगा देना वी में। तो चोक कुंडली के सिरों के बीच के विभवांतर ज्ञात करो। चोक कुंडली मतलब बेटा ये कौन सा ना प्रेरक वाला है, इसमें चोक कुंडली का मतलब वी एल मान लेना, ठीक है। चोक कुंडली का विभव ये मान लेना, विभव या विभवांतर बात एक ही है। हम आपको अब फार्मूला बताने जा रहे हैं, वी बराबर वी स्क्वायर बराबर वी आर स्क्वायर और वी एल स्क्वायर, ये होता है फार्मूला, ठीक है। अब यहाँ से हम निकालेंगे वी का मान कितना है, एक सौ तीस का स्क्वायर वी आर की वैल्यू है पचास का स्क्वायर और वी एल की वैल्यू है वी एल का स्क्वायर। तो यहाँ पर क्या है एक सौ तीस, एक सौ तीस का स्क्वायर क्या होगा one six nine zero zero हो जाएगा और पचास का स्क्वायर पच्चीस सौ हो जाएगा प्लस वी एल स्क्वायर, इधर आएगा one six nine zero zero minus पच्चीस सौ वी एल स्क्वायर। तो बच्चों इसको घटाइए, जब हम घटाएंगे कितने से तो आएगा एक सौ चवालीस, क्या होगा एक सौ चवालीस जीरो जीरो वी एल स्क्वायर। तो वी एल स्क्वायर बराबर रूट के अंदर हो जाएगा एक सौ चवालीस, तो स्क्वायर जब हट जाएगा तो, तो वी एल बराबर आएगा एक सौ चवालीस का बारह होता है और दो जीरो का एक जीरो, ये आ जाता है आंसर। तो बच्चों ये आपका सत्रह नंबर सवाल का आंसर है, नोट कर लो। चलिए बच्चों अठारह नंबर सवाल क्या कह रहा है, आइए पढ़ते हैं। कह रहा किसी प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में प्रतिरोध संधारित्र और प्रेरक प्रेरकत्व के सिरों के बीच के विभवांतर दिया। देखिए बेटा विभवांतर वी होता, समझिएगा क्या होता, तीन विभवांतर दिया। पहला प्रतिरोध कह रहा तो आर लगा देना, दूसरे में संधारित्र कह रहा तो सी लगा देना, तीसरे में प्रेरण कह रहा तो एल लगा देना। इनके मान दिया है क्रमशः सीरियल से बारह वोल्ट और ग्यारह वोल्ट और बीस वोल्ट, ठीक है। तो कह रहा जैसा कि चित्र में प्रदर्शित है, दिखाया गया है। तो पहले नंबर में बेटा स्रोत का विद्युत वाहक बल हमें ज्ञात करना। तो बच्चों विद्युत वाहक बल जो होता है वो वी के बराबर होता है, याद रखिएगा। और पहले नंबर में ज्ञात करना और दूसरे नंबर में कलांतर चाहिए, फाई ज्ञात करना है, ठीक है, ये कलांतर होता है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम आपको फार्मूला बताने जा रहे हैं। आइए फार्मूला लगाते हैं, किसका, विद्युत वाहक बल। तो बच्चों हमने आपको फार्मूला बताया था वी स्क्वायर बराबर क्या होता है, V R square plus V L V C का होल स्क्वायर। बच्चों डिफरेंट का साइन होता है, ज़्यादा वाले में से कम को घटा देते हैं क्योंकि माइनस आएगा स्क्वायर है तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो वी जो होता है ई के बराबर लिख सकते हैं, तो ई स्क्वायर बराबर वी आर का मान कितना दिया, एक बारह का स्क्वायर, ठीक है, प्लस और वी एल बीस और ग्यारह दिया, तो बीस माइनस ग्यारह का होल स्क्वायर, तो ई स्क्वायर बराबर बारह का एक सौ चवालीस। अब इससे घटाएंगे आएगा कितना, अब बीस से अगर ग्यारह जाएगा नौ आएगा, नौ का स्क्वायर इक्यासी हो जाएगा, ठीक बच्चों। और जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, तो ये हो जाएगा प्रॉक्सी हमारा दो सौ पच्चीस, कितना हो जाएगा दो सौ पच्चीस हो जाएगा। तो ई बराबर रूट के अंदर दो सौ पच्चीस हो जाएगा, बोलो तो ई बराबर कितना हो जाएगा पंद्रह वोल्ट, कितना हो जाएगा पंद्रह वोल्ट, बोलो ये आ गया आंसर। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए कि जो दूसरा पॉइंट है, क्या ये पहला पॉइंट हो गया, अब जो दूसरा पॉइंट है इसमें कलांतर, कलांतर कितना बच्चों, कलांतर होता है डेल्टा टेन फाइव बराबर फार्मूला होता है V L minus V C बटे वी आर, ये होता है फार्मूला। तो यहाँ पर मान रख दीजिए आप सबका, टेन फाइव बराबर वी एल की वैल्यू कितनी है बीस, वी सी की वैल्यू ग्यारह, वी आर की वैल्यू है बारह। तो इसको जब घटाएंगे टेन फाइव बराबर कितना आ जाएगा नौ बटे बारह, ठीक है। अब ये कटेगा भी, इसको काट भी सकते हैं, कितना आ जाएगा तो तीन त्रिका नौ, तीन चौक बारह, भाग देंगे तो आ जाएगा जीरो दशमलव सेवन फाइव। कितना आ जाएगा बच्चों, जीरो दशमलव सेवन फाइव। तो फाइव बराबर आ जाएगा वो टेन इनवर्स जीरो दशमलव सेवन फाइव, ये आ जाएगा आंसर। इसे आप नोट कर लो। हाय बच्चों, उन्नीस नंबर सवाल देखते हैं क्या कह रहा है उन्नीस नंबर सवाल कि आपको आर का मान दिया है, दूर से दिख रहा होगा आपको, और आपको एल की वैल्यू दिया है जीरो दशमलव एट हेनरी, और आपको श्रेणी क्रम में एक प्रत्यावर्ती भी आपका समीकरण दिया है। क्या दिया है बेटा, दो सौ साइन तीन सौ टी ये दिया है। तो प्रेरण प्रतिघात की गणना करो, एक्स एल का मान ज्ञात करना है। तो बच्चों यहाँ पर बहुत ध्यान से ध्यान, ध्या, ध्यान दीजिए। फार्मूला होता है बेटा ई बराबर E naught sine omega T. तो यहाँ से अगर आप देखें हम तुलना करके क्या क्या निकाल सकते हैं, ई नॉट की वैल्यू मेरी से तुलना करते हैं, से तुलना करेंगे जब तो ई नॉट की जगह पर क्या है दो सौ, तो दो सौ हो गया, वोल्ट होता है इसका मात्रक, ठीक बच्चों। और, और क्या है, ओमेगा की जगह देखा जाए तो कितना है, ओमेगा की जगह है तीन सौ रेडियन प्रति सेकेंड, ये है तीन सौ, ठीक है। तो यहाँ पर है क्या, बहुत ध्यान से देखिएगा, हमें एक्सल चाहिए, क्या चाहिए, एक्सल। तो एक्सल का फार्मूला क्या होता है, प्रेरण प्रतिघात होता है, ये प्रेरण प्रतिघात क्या होता है बेटा, प्रेरण प्रतिघात का जो फार्मूला होता है प्रतिघात का, वो होता है एक्स एल बराबर ओमेगा एल, ठीक है बच्चों। यहाँ पर मान पुट करने जा रहे हैं, एक्स एल बराबर ओमेगा, ओमेगा की वैल्यू तीन सौ है, एल की वैल्यू है जीरो दशमलव एट, पॉइंट हटाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, जीरो जीरो काट देंगे, तो एक्स एल बराबर कितना आ जाएगा, आठ तिहाई आठ के आठ सोलह तिक चौबीस, चौबीस आठ के आठ आठ सोलह त्रिक चौबीस, एक जीरो लगा दिया, कितना लगा दिया, आठ त्रिक चौबीस एक जीरो, तो ये आ गया ओम। तो ये इसका आंसर नोट कर लो बच्चों। चलिए बच्चों बीसवां नंबर सवाल देखते हैं क्या कह रहा है बीसवें नंबर सवाल में। इस सवाल में आपको एक कुंडली का प्रतिघात प्रतिबाधा दिया। बच्चों प्रतिबाधा को हम लोग जेड से लिखते हैं, याद रखिएगा वन फोर वन पॉइंट फोर, तो यह है ओम, यह है प्रतिबाधा, याद रखिएगा। प्रतिबाधा को हम लोग जेड से लिखते हैं। प्रतिरोध दिया है आर सौ, ओम। प्रतिरोध को आर से लिखते हैं और कुंडली का प्रेरण प्रतिघात, बच्चों प्रेरण प्रतिघात को हम लोग एक्स एल से लिखते हैं, याद रखिएगा। प्रेरण प्रतिघात हम बोल रहे हैं, आप लोग कॉपी में नाम इनका लिख लेना, प्रेरण प्रतिघात, ये प्रतिबाधा, ठीक है। अब यहाँ पर हम फार्मूला बता दें आपको, फार्मूला क्या होता है बहुत ध्यान से देखिएगा। जेड स्क्वायर बराबर होता है, ठीक है, क्या होता है, R square plus X L square, ये होता है फार्मूला। क्या होता है, जेड स्क्वायर बराबर ये फार्मूला होता है। तो अब यहाँ पर मान रख लीजिए आप सबका, बहुत ध्यान से देखिएगा। इसको हम लिख सकते हैं दूसरी भाषा में अगर हम बताएं तो बच्चों जेड को हम, जेड का जो मान है वो क्या है, वन फोर वन फोर, ठीक है। अब इसको पॉइंट को अगर हम यहाँ लगा दें और सौ से गुणा कर दें तो ऐसे भी तो लिख सकते हैं भाई, इसको ऐसे लिखने आसान हो जाएगा थोड़ा, बता रहे हैं। आर की वैल्यू है सौ का स्क्वायर और एक्सएल को ऐसे रहने दो। बेटा आपने ऐसे क्यों कर दिया, सुनिए, ये रूट टू का मान होता है, किसका मान होता है, रूट टू गुणे सौ का होल स्क्वायर हो जाएगा ये। अब सौ का स्क्वायर कितना होगा, दस हज़ार, एक्सएल स्क्वायर। अब इसको लिख सकते हैं रूट टू का टू, रूट टू का टू हो जाएगा और इसका चार जीरो हो जाएगा। ऐसे लिख सकते हैं हम, थोड़ा इजी हो जाता है ना कैलकुलेशन। बच्चों इसको घटाएंगे, अब कितना है, दो, बीस हज़ार से दस हज़ार घटाएंगे तो दस ही हज़ार बचेगा। कितना बचेगा, एक्सएल स्क्वायर, इतना ही तो बचेगा। आइए यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। अब इसको देखिए, समझिए इसको इधर लाएंगे तो कितना है, दो हज़ार माइनस दस हज़ार बराबर बीस हज़ार है, सॉरी बीस हज़ार माइनस तो आएगा एक्सएल स्क्वायर। इसको घटाएंगे तो दस हज़ार बचेगा एक्सएल स्क्वायर, तो एक्सएल बराबर बचेगा रूट के अंदर दस हज़ार, तो एक्सएल बराबर आ जाएगा सौ ओम। कितना आ जाएगा बच्चों, सौ ओम। ये मेरा फाइनल आंसर है, इसे आप नोट कर लो। इक्कीस नंबर सवाल देखिए बच्चों, एक ओम प्रतिरोध आर की वैल्यू दिया वन ओम तथा जीरो दशमलव जीरो वन की हेनरी, एच की वैल्यू दिया है जीरो दशमलव जीरो वन हेनरी, ठीक है, के श्रेणी क्रम में दो सौ वोल्ट की लाइन, बेटा वी की वैल्यू दिया है दो सौ वोल्ट, ठीक है, की लाइन से जोड़ी गई, जिसकी आवृत्ति, जिसकी आवृत्ति, आवृत्ति क्या है बच्चों, एफ, एफ दिया है पचास हर्ट्स। बहुत ध्यान से देखिएगा, आवृत्ति है ये। और इसमें ज्ञात क्या क्या करना है, इसमें ज्ञात करना है एक्सल, प्रेरण प्रतिघात निकालना है बच्चों, ठीक है, प्रतिघात और जेड निकालना, प्रतिबाधा और निकालना धारा का मान आई। तो तीन चीज़ हमें इस सवाल में निकालनी है। तो आइए बच्चों तीनों चीज़ निकालते हैं। सबसे पहले हम कैसे निकालेंगे, प्रेरण प्रतिघात, प्रेरण प्रतिघात का जो फार्मूला होता है वो होता है एक्सएल बराबर ओमेगा एल। ओमेगा को लिख सकते हैं two pi F into L, ये होता है फार्मूला। तो एक्सएल बराबर हो जाएगा टू पाई की वैल्यू कितनी है बच्चों, थ्री दशमलव वन फोर, और एफ की वैल्यू कितनी है पचास, और एल की वैल्यू कितनी है, एल तो दिया ही नहीं है, ये एल होता है बेटा, जो एच लिख दिया ये एल होगा, ये क्या होगा एल, क्योंकि प्रेरकत्व को हम लोग ए एल से लिखते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सही कर लीजिएगा आप लोग, ये एल होता है ना, ठीक है। अब ये समझिएगा एल की वैल्यू कितनी हो गई है कि जीरो दशमलव जीरो वन। अब इसको अगर हम सॉल्व करें, सबका गुणा करें, आप सबका जब गुणा करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा कितना, सुनिए सुनिए कैसे, बहुत ध्यान से देखिएगा, हम आपको सबसे आसान तरीका बता रहे हैं। पॉइंट हटाएंगे, दो जीरो बढ़ाएंगे, पचास से कम, पचास दूनी, दो से दो कैंसिल, क्या बचा थ्री दशमलव वन फोर ओम, ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। अब दूसरे नंबर पे आपको निकालना है प्रतिबाधा। तो प्रतिबाधा का जो हमने फार्मूला बताया था वो होता है जेड बराबर जेड स्क्वायर या रूट के अंदर ले लो, बात एक ही है। तो R square plus X L होगा होल स्क्वायर, ये आ जाएगा। अब हमने आपसे कहा है, बहुत ध्यान से देखिएगा, जेड बराबर आर का स्क्वायर कितना है, वन का स्क्वायर वन, अब एक्सएल का स्क्वायर थ्री दशमलव वन फोर का स्क्वायर। अब यहाँ पर क्या होगा, बहुत ध्यान से देखिएगा बच्चों, इसको हम लिख सकते हैं वन स्क्वायर, अब इसको लिख सकते हैं नाइन दशमलव एट सिक्स का, इसका स्क्वायर कर दिया, ये आ जाएगा। जब इसे हम ऐड करेंगे तो जेड बराबर आएगा रूट में दस दशमलव एट सिक्स। अब इसका रूट निकालें अगर तो अप्रॉक्सी थ्री दशमलव थ्री ओम आएगा, लगभग लगभग ये आ जाएगा। ठीक बच्चों, अब हम यहाँ क्या करने वाले हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। ये आ गया। अब हम यहाँ पर निकालते हैं धारा। क्या बेटा, धारा। तो बेटा ओम का नियम जो आपने पढ़ा था तो उसमें क्या है ना, ये फार्मूला लगेगा V बराबर I Z. बेटा आर की जगह जेड का काम करेगा, याद रखना। तो यहाँ से आई की वैल्यू निकालेंगे तो आएगा वी बटे जेड। तो वी की वैल्यू कितनी है दो सौ, जेड की वैल्यू अभी निकाला थ्री दशमलव थ्री। तो बच्चों जब आप भाग देंगे दो सौ में थ्री दशमलव थ्री का तो आपका आंसर आ जाएगा इतना एम्पियर। ठीक है, आप डिवाइड दे देना और देख लेना। चलिए बच्चों बाईसवां नंबर सवाल हम पढ़ते हैं। क्या है बाईस नंबर सवाल, जीरो दशमलव टू वन हेनरी का प्रेरकत्व। बच्चों जीरो दशमलव टू वन हेनरी का प्रेरकत्व, तो ये क्या है आपका, ये आपका हो गया है एल।
ठीक है, इक्कीस, जीरो दशमलव टू वन हेनरी का प्रेरक। तो बारह ओम का प्रतिरोध, आर की वैल्यू दिया है बारह ओम और कह रहा दो सौ बीस का, दो सौ बीस तथा पचास हर्ट्ज के प्रत्यावर्ती धारा, बेटा वी का मान दिया दो सौ बीस और कितना दो सौ बीस वोल्ट और पचास हर्ट्ज मतलब आवृत्ति, आवृत्ति कितना दिया है, ठीक है। तो धारा स्रोत श्रेणी क्रम में जोड़े गए हैं, तो परिपथ में धारा का मान, धारा एवं वोल्टेज के बीच कलांतर कोण, तो बच्चों आई की वैल्यू पूछ रहा है और उनके बीच बनने वाला कोण मतलब कलांतर पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है? कलांतर। ये नहीं सवाल में कह रहा है, देखिए पढ़िए, धारा एवं स्रोत वोल्टता के बीच का कलांतर, तो ये आपका कलांतर है। चलिए बच्चों सबसे पहले आपको आई निकालने के लिए जेड और एक्सएल की व्यवस्था करनी पड़ेगी। आइए पहले हम एक्सएल निकालते हैं। ओमेगा एल होता है, ओमेगा को टू पाई एफ लिख सकते हैं बेटा, एक्सएल बराबर ओमेगा एल होता है, आप जानते हैं। ओमेगा को ये लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा, ओमेगा की वैल्यू ये होती है, ठीक है, ये किसकी वैल्यू होती है, ओमेगा की, ये मान होता है, ठीक है, इनटू में क्या है एल, एल आप लिख दीजिए। अब यहाँ पर मान रखिए एक्सएल बराबर टू पाई, पाई की वैल्यू कितनी होती है बच्चों, थ्री दशमलव वन फोर, एफ की वैल्यू कितनी दिया पचास, और एल की वैल्यू दिया जीरो दशमलव टू वन, ये दिया हुआ है। अगर हम इसको सॉल्व करें, क्या करें पूरे को, अगर इस पूरे को हम सॉल्व कर लें तो मेरा आंसर कितना आ जाएगा बच्चों, आपको हम बता दें कि पॉइंट हटाएंगे ये वाला सौ बढ़ाएंगे तो पाँच एकम पचास एकम पचास, पचास दूनी सौ, दो से दो कैंसिल, तो यहाँ पर क्या है एक्सएल बराबर तीन सौ चौदह जीरो दशमलव टू वन ये आएगा। एक्सएल बराबर इसका गुणा करो, क्या करो इसका गुणा करेंगे तो आ जाएगा six five point nine four ohm, क्या आ जाएगा नाइन फोर ओम, ये आ जाएगा इतना, ठीक है, ये आ गया एक्सएल आपका जी ना। अब हम निकालते हैं जेड, जेड बराबर क्या होता है बच्चों, रूट के अंदर हमने बताया था आपको आर का स्क्वायर प्लस एक्सएल का स्क्वायर, ऐसे तो बताया था आर का ये फार्मूला, ठीक है। अब इसको आप याद कर लीजिएगा, हम यहाँ पर मान रख के से हम सॉल्व करने चल रहे हैं। जेड की वैल्यू, आर की वैल्यू कितनी है बारह का स्क्वायर, एक्सएल की वैल्यू अभी निकाला सिक्स दशमलव फाइव, ओ हो हो six five six five point nine four का होल स्क्वायर, फाइव है बच्चों ये, ठीक है, ये क्या है फाइव। अब एक काम करिए, अब इसका अगर हम स्क्वायर करते हैं, क्या करते हैं स्क्वायर, भैया यहाँ ध्यान देना, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस प्लस जब इसका स्क्वायर करेंगे सिक्स फाइव का, ठीक है, जब हम इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, तो अप्रॉक्सी हम बता दें हम आपको लगभग लगभग फोर थ्री या फोर एट के आसपास आ जाएगा। जब इनको हम सॉल्व जोड़ेंगे, क्या करेंगे, जब इनको हम जोड़ेंगे तो लगभग लगभग हम बता दे रहे हैं फोर फोर नाइन टू के आसपास आएगा। जब इसका रूट निकालेंगे आप भाग विधि से तो अप्रॉक्सी, अप्रॉक्सी मतलब लगभग लगभग सिक्सटी सेवन आएगा, ठीक है। ये आ गया जेड। अब आप, आपको परिपथ में धारा निकालना है, हमें क्या निकालना है, परिपथ में धारा, तो हम आपको बता दें आई बराबर जेड बटे वी, ये होता है formula, sorry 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 V बटे जेड होगा, क्या होगा, वी बटे जेड। चलिए बच्चों यहाँ पर अब मान रखते हैं, वी का मान कितना है 220, जेड का मान कितना है अभी निकाला 67। जब हम भाग देंगे कितना भाग देंगे तो आएगा थ्री दशमलव टू एट एम्पियर आ जाएगा। कितना आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा आंसर। ठीक है, अब हमें निकालना कलांतर, क्या निकालना अभी, कलांतर। तो कलांतर का फॉर्मूला होता है बेटा, क्या होता है आइए बता दें। टेन फाइव बराबर होता है ओमेगा एल या एक्सएल बटे ना, ओमेगा एल बटे क्या होता है बच्चों आर, ये होता है फार्मूला। ठीक है, तो बच्चों ओमेगा एल लिखो या एक्सएल बटे आर लिखो, बात एक ही है। ठीक है, एक्सएल ओमेगा एल बात एक ही है। ठीक है, अब आपको बता दें एक्सएल की वैल्यू अभी हमने निकाला था, कितना निकाला था 65.94, और आर की वैल्यू कितनी है बच्चों 12। ठीक है, जब आप भाग दोगे टेन फाइव बराबर तो क्या आ जाएगा 65.94 में अगर हम भाग देंगे तो 5.4 कितना आ जाएगा, 5.49 के आसपास आएगा। इसको हम अप्रॉक्सी लिख सकते हैं कितना, लगभग लगभग 5.5 लिख सकते हैं। तो यहाँ से अगर हम मान निकालें किसका, तो फाइव का, तो फाइव बराबर आएगा टेन इनवर्स, क्या आ जाएगा टेन इनवर्स 5.5, ये आ जाएगा आंसर कलांतर। कैसे आप नोट कर लो। चलिए बच्चों 23 नंबर सवाल पढ़ते हैं। क्या कह रहा है 23 नंबर सवाल, बहुत ध्यान से देखिएगा। 60 हर्ट्स की आवृत्ति, बच्चों एफ की वैल्यू दिया 60 हर्ट्स और बी विभव दिया है 200 और कह रहा में एक बटे पाई हेनरी, तो ये क्या है बेटा हेनरी, एल, एल की वैल्यू दिया एक बटे पाई हेनरी, और कह रहा है 50 ओम का प्रतिरोध जोड़ा जाए, आर की वैल्यू दिया 50 ओम, समझिएगा। कह रहा परिपथ में प्रेरण प्रतिघात एक्सल निकालना है, दूसरे में प्रतिबाधा जेड निकालना है, तीसरे में धारा और वोल्टेज के बीच कलांतर निकालना है, फाई निकालना है। तो आइए बच्चों सब निकालते हैं बारी बारी से। सबसे पहले आपको क्या निकलना है, प्रेरण प्रतिघात, प्रेरण प्रतिघात फार्मूला क्या होता है, एक्सएल बराबर ओमेगा एल, ये होता है। ओमेगा की वैल्यू क्या है, two pi F into L, ये होता है। बहुत ध्यान से देखिएगा, टू पाई की वैल्यू है थ्री दशमलव one four into F, F की वैल्यू कितनी है 60, और एल, एल की वैल्यू कितनी है बेटा, एक बटे पाई, ठीक है। तो बच्चों ध्यान से देखो, ये पाई का तो मान होता है, अब रख दिया तो रख दिया, पाई से ये कट जाएगा क्योंकि पाई की वैल्यू थ्री दशमलव वन फोर होती है ना, तो कट जाएगा। तो एक्सएल बराबर, बहुत ध्यान से देखिएगा, साठ दूनी एक सौ बीस, एक सौ बीस ओम आ गया ये एक्सएल, क्या आ गया आपका, तो पहला आंसर आ गया एक सौ बीस। और दूसरे नंबर में हमें क्या निकालना है, जेड। बच्चों प्रतिबाधा का फार्मूला क्या होता है, प्रतिबाधा, इसका फार्मूला होता है जेड बराबर रूट के अंदर R square plus X L square, ये होता है। अब हम यहाँ पर अगर मान रखें तो जेड बराबर रूट में आएगा एक आर का स्क्वायर कहाँ है, आर पचास का स्क्वायर प्लस एक्सएल कितना है, एक सौ बीस का स्क्वायर। तो जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो पचास का स्क्वायर पच्चीस सौ और एक सौ बीस का बारह दूनी एक सौ चवालीस डबल जीरो, तो जेड बराबर, तो इनको जब ऐड करेंगे क्या करेंगे हम, जोड़ेंगे, जब जोड़ेंगे तो आएगा one six nine double zero बराबर एक सौ तीस ओम, क्या आ जाएगा, एक सौ तीस ओम आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद तीसरे नंबर सवाल में आ जाइए, परिपथ में धारा, बहुत ध्यान देना, परिपथ में धारा, ठीक है। तो धारा क्या होता है बेटा, अभी हमने आपको बताया था, धारा निकालने को कह रहा क्या, धारा तथा वोल्टेज व धारा के बीच का विभवांतर। बेटा धारा भी निकालने के लिए कह रहा है सवाल में, धारा भी निकालने के लिए कह रहा, तो आई बराबर क्या होगा फार्मूला बताइए बहुत ध्यान से, वी बटे जेड। तो आइए यहाँ पर बताते हैं, ठीक है। आई बराबर वी, वी का मान, वी का मान दो सौ, जेड, जेड की वैल्यू एक सौ तीस, जीरो जीरो कट गया, तो आई बराबर कितना आ गया बच्चों, जब भाग दोगे आप तो बीस में एक सौ तेरह का जब भाग दोगे one point five three eight आएगा लगभग लगभग, आप देख लीजिएगा भाग दे के, ठीक है। अब हम निकालने जा रहे हैं क्या यहाँ पर, अब हम यहाँ पर निकालने जा रहे हैं कलांतर, क्या धा वोल्टेज और धारा के बीच कलांतर, वी व आई के बीच क्या कलांतर, कलांतर का फार्मूला होता है बेटा क्या, टेन, टेन फाइव बराबर ना एक्स एल बटे आर, ये होता है बच्चों एक्स एल बटे आर। टेन फाइव बराबर एक्स एल, एक्स एल की वैल्यू निकाला एक सौ बीस, आर की वैल्यू कितनी दिया है पचास, जीरो जीरो काट दिया। अब तो ये कटेगा नहीं बेटा, या तो भाग दे दो इसमें, जब भाग देंगे बारह में पाँच का टू पॉइंट फोर आ जाएगा, तो फाइव बराबर हो जाएगा टेन इनवर्स टू पॉइंट फोर। तो बच्चों ये आंसर है, ठीक है, नोट कर लो।
चलिए बच्चों चौबीस नंबर सवाल देखते हैं, क्या कह रहा है, सौ वोल्ट या सौ वोल्ट पचास हर्ट्स की आवृत्ति, ठीक है, और कह रहा है प्रत्यावर्ती परिपथ में एल का एक प्रेरकत्व और इकतीस दशमलव फोर ओम का प्रतिरोध। यहाँ पर बच्चों बेटा आर का मान दिया है थ्री वन पॉइंट फोर ओम का एक बल्ब श्रृंखलावृत जोड़े गए हैं। यदि वोल्टेज और धारा के बीच का कोण दिया हो फाई, द फाई की वैल्यू पाई बाई फोर दिया है, तब एल का मान बताइए। तो बच्चों आइए इस सवाल को हम हल करते हैं, कैसे आइए देखते हैं। सबसे पहले बेटा हम आपको एक फार्मूला बताएंगे, टेन फाई बराबर ओमेगा एल बटे आर, ये फार्मूला आप याद कर लीजिएगा। तो टेन फाई बराबर ओमेगा को क्या लिख सकते हैं, two pi F into L बटे आर. टेन फाई बराबर टू, पाई की वैल्यू कितनी है, पाई की वैल्यू कितनी है थ्री दशमलव वन फोर, एफ की वैल्यू पचास, एल निकालना है बटे आर की वैल्यू थ्री वन पॉइंट फोर। तो बच्चों ध्यान से देखो, पॉइंट की बात दो संख्या एक जीरो बढ़ा दे रहे ताकि पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो जाए। अभी जीरो से ये जीरो कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा। टेन फाइव, फाइव की वैल्यू कितनी है बच्चों, फाइव की वैल्यू पाई बाई फोर है और बराबर कितना आएगा, दो पंचे दस एल आएगा। अब पाई बाई फोर का मान वन होता है, टेन पाई बाई फोर का मान वन होता है ना, तो एल की वैल्यू आ जाएगी एक बटे दस। अब भाग देंगे जीरो दशमलव वन हेनरी, वन हेनरी हो जाएगा। तो ये मान है, ठीक है, ये मान है, इसको नोट कर लो। चलिए बच्चों पच्चीस नंबर सवाल देखते हैं, क्या कह रहा पच्चीस नंबर सवाल कि एक प्रतिरोधहीन, बच्चों आर जीरो है, प्रतिरोधहीन कह दे तो आर जीरो है, कह रहा प्रतिरोधहीन, ठीक है, में प्रेरक तो एल की वैल्यू दिया एक बटे पाई हेनरी और जीरो दशमलव आई की वैल्यू दिया जीरो दशमलव टू एम्पियर की धारा, ठीक है, प्रवाहित होके करने पर कितना विभवांतर उत्पन्न होगा, वी की वैल्यू पूछ रहा है, और यदि आवृत्ति दिया आपको पचास हर्ट्स। तो ठीक है बच्चों, तो एक काम करते हैं, हमें निकालना क्या है, वी एल। तो जो ये होगा वो वी एल ही होगा क्योंकि आर जीरो है, जब आर जीरो होता तो विभवांतर मेरे वी के बराबर होता, ठीक है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले एक फार्मूला बताने जा रहे हैं आपको, प्रेरण प्रति प्रेरण प्रेरण का विभवांतर, ठीक है। जो बेटा प्रेरण विभवांतर, प्रेरण का जो विभवांतर होता है वो फार्मूला होगा ये वी एल बराबर आई एक्स एल, इसको लिख सकते हैं। तो वी एल बराबर आई एक्स एल को लिख सकते हैं ओमेगा एल, ओमेगा को लिख सकते हैं two pi F into L. सारा मान यहाँ पर रखेंगे बेटा हम। आई की वैल्यू कितनी है, आई की वैल्यू है जीरो दशमलव टू पाई टू, पाई को रहने दो, एफ़ की वैल्यू कितनी है, एक एफ़ की वैल्यू है पचास और एल की वैल्यू है एक बटे पाई, तो पाई पाई कैंसिल, पॉइंट हटाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, जीरो जीरो कैंसिल, तो वी एल बराबर क्या होगा, वी एल बराबर कितना हो जाएगा, दो पंचे दस, दस दूनी बीस, बीस वोल्ट आ जाएगा आंसर। ये आ गया बेटा आपका आंसर, ठीक है, नोट कर लो।
दोस्तों, यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करिए। और भी अगर आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें, तो हम उस पर बहुत ही जल्द से जल्द वीडियो को बनाएंगे। चलिए, धन्यवाद।